नमस्कार, News24 देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ डॉक्टर meena sharam. Rajasthan सरकार के शिक्षा मंत्री लगातार चर्चा में है, सुर्खियों में है। एक के बाद एक अलग तरह के फैसलों को लेकर चर्चा में बने रहने का कारण भी दे रहे हैं। Rajasthan के सरकारी विद्यालयों में अब टीचर्स मोबाइल लेकर नहीं जा सकते। Rajasthan के शिक्षा मंत्री ने ये दलील देते हुए कि शिक्षक मोबाइल पर दूसरी जगह ध्यान रखते हैं, शेयर मार्केट पर कुछ वीडियो फिल्म्स देखते हैं, लेकिन बच्चों के पढ़ाने पर उनका ध्यान नहीं रहता है और इसीलिए मोबाइल शिक्षकों के लिए अब स्कूल ले जाना संभव नहीं है। अगर गलती से कोई टीचर स्कूल ले जाता है तो उन्हें अब ये मोबाइल प्रिंसिपल को जमा कराना होगा। हालांकि प्रिंसिपल को इस छूट से बाहर रखा गया है। ऐसे में सवाल ये उठ रहा है कि इस फैसले को लेकर किस तरह का रिएक्शन, किस तरह से जनता जो है इसे स्वीकार करती है या नहीं करती है, और जो इस पर बहस हो रही है उसका मतलब क्या है, क्या ये मुमकिन हो पाएगा, कितने दिन ऐसा सरकार करने में कामयाब होगी, और अगर होती है तो ये कितना सही है। हमारे साथ एक घंटे में अगले खास मेहमानों के साथ इसी पर विस्तार से चर्चा करते हैं। पौरुष भारद्वाज जी कांग्रेस के प्रवक्ता, हितेंद्र शर्मा जी बीजेपी के, जगदीश शर्मा जी वरिष्ठ पत्रकार, राजीव तिवारी जी वरिष्ठ पत्रकार, नवीन कुमार जी मुख्य महामंत्री Rajasthan शिक्षक संघ सियाराम, हेमंत जोशी जी हमारे साथ जुड़े हैं नागौर से, और ओम कटारा जी कोटा से। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। शुरुआत जितेंद्र शर्मा जी आपसे ही करना चाहते हैं, क्या सोच समझकर ऐसा किया जा रहा है हितेंद्र जी?
देखिए, ये बहुत ही स्वागत योग्य निर्णय है। निर्णय दो हज़ार उन्नीस में भी इस तरह का एक निर्णय किया गया था, मगर उसको इम्प्लीमेंट कराने की शायद कांग्रेस की मंशा नहीं रही होगी। मगर हमारे शिक्षा मंत्री जी ने आज स्पष्ट रूप से ये चीज बताई है कि स्कूल परिसर में शिक्षकों को मोबाइल नहीं लाना है, शिक्षा कार्य के लिए ही वहां पे उपस्थित रहना है। क्योंकि सभी शिक्षक नहीं, सभी शिक्षक चाहते हैं कि छात्रों का भविष्य उज्जवल बने, वो पूरी मेहनत करते हैं छात्रों के ऊपर, मगर कहीं ना कहीं कुछ शिक्षक इस तरह के भी रहते हैं जो अन्य कामों पे अपना ध्यान लगाते हैं। तो शिक्षा मंत्री जी का एक ही उद्देश्य है कि पूरा फोकस सिर्फ छात्रों के डेवलपमेंट पे रहे, इसीलिए इस निर्णय को इम्प्लीमेंट किया जा रहा है।
जी, विद्यार्थियों पे पूरा ध्यान रहे शिक्षकों का, इसलिए पौरुष भारद्वाज जी सरकार के इस फैसले को आप स्वागत करते?
देखिए मीना जी, मैं इस बारे में कहना चाहूँगा कि सरकार हो या फिर कोई समाज सामाजिक व्यक्ति हो, फैसला जो है, फैसला लेने से ज़्यादा उस फैसले के पीछे उसका मंतव्य क्या है, उसकी मंशा क्या है, उस पर भी एक बार विचार किया जाना आवश्यक है। जैसा कि आप जानते हैं कि भारतीय जनता पार्टी के तमाम नेताओं की आदत होती है कि ये लोग असली मुद्दे से ध्यान भटकाने के लिए ये कोई ना कोई शगुफा मार्केट में छोड़ देते हैं ताकि लोग उस पर चर्चा करते रहें और असली मुद्दों पर से लोगों का ध्यान हट जाए। मैं आपका ध्यान दिलाना चाहूंगा कि चार तारीख को सरकार ने, जो हमारी सरकार के द्वारा महात्मा गांधी विद्यालय जो खोले गए थे उनको वापस hindi medium में करने का एक सरकार ने एक रिव्यू करने का फैसला किया और उसके जो प्रपत्र थे वो नीचे शिक्षा विभाग के निचले लेवल के अधिकारियों को जारी कर दिए गए कि भाई आप बताएं कि हम इसको वापस hindi medium कर सकते हैं क्या। और उस बात का अभिभावकों में बहुत तेजी से रोष फैला और लोगों में काफी बेचैनी हुई और लोगों ने भाजपा को कोसना शुरू कर दिया। मेरा मानना यह कि शिक्षा मंत्री जी ने ये जो निर्णय लेने का शगुफा छोड़ा है, मैं शगुफा शब्द इस्तेमाल कर रहा हूँ, मैं निर्णय की आलोचना नहीं कर रहा हूँ, मैं मंतव्य की बात कर रहा हूँ कि देखिए इन्होंने उस चीज से इनका ध्यान भटकाने के लिए किया। दूसरी बात मैं इस बात को कहना चाहूंगा कि यदि हम इस फैसले पर भी बात करें तो देखिए दो हज़ार उन्नीस में हमारी सरकार के द्वारा यह फैसला लिया गया था, उसके बाद में परिस्थितियां बदली, कोरोना आया, कोरोना आने के बाद में वर्क टू होम वाली चीज चली तो स्टडी टू होम वाली भी चीजें चली और उसके बाद में मोबाइल का जो है वो सिर्फ शिक्षा के क्षेत्र में नहीं बल्कि परंतु हर क्षेत्र में उसकी एक अपनी उपयोगिता साबित हुई। मैं आपसे मीना जी इस बात को कहना चाहूंगा कि विद्यालयों के टीचर चाहे निजी स्कूल के हों चाहे सरकारी स्कूल के हों, आप भी इस बात को जानते हैं कि हमारे भी बच्चे स्कूलों में पढ़ते हैं, कई बार ऐसी परिस्थिति होती है कि टीचर को भी किसी चीज की नॉलेज नहीं होती तो टीचर भी गूगल पे सर्च करता है या फिर कई बार वीडियोज बच्चों को प्रायोगिक तौर पर समझाने के लिए दिखाता है। तो देखिए दूसरी बात मैं इस बात को कहना चाहूंगा कि आप टीचर्स तो एक अपने आप जिसको हम कहते हैं कि गुरु ब्रह्मा गुरु विष्णु गुरु देवो महेश्वर है, तो गुरु का तो खुद का इतना मोरल हाई होना चाहिए, बल्कि सरकार को भी करना चाहिए कि वो खुद के सेल्फ डिसिप्लिन में सेल्फ कंट्रोल में रहे और उसको इस बात की छूट हो कि कब उसको बच्चों को पढ़ाने के लिए मोबाइल का उपयोग करना है और कब उसको नहीं करना। और दूसरी बात, चलिए हम एक बार मंत्री जी के फैसले
पौरुष भारद्वाज जी, पौरुष भारद्वाज जी, क्या होना चाहिए समाज में? मूल्यों की बहुत सारी बातें होनी चाहिए पर होती है, लेकिन होता नहीं है। आपकी इतनी सारी बातचीत से ये समझ में आया कि सरकार का फैसला सही है। आपकी इस बात से ये भी समझ में आया कि सरकार आपकी थी तब भी ये फैसला लिया गया था। आपकी इस बात से ये समझ में आया कि इस फैसले का एग्जीक्यूशन पिछली सरकार नहीं करा पाई थी। चुनौती इस सरकार के सामने भी यही होनी चाहिए, यही मानी जानी चाहिए। जगदीश शर्मा जी, पौरुष भारद्वाज जी की बात का यही मतलब समझा जाए, इसका मतलब मोबाइल शिक्षकों को विद्यालयों में लेकर नहीं जाना चाहिए, इस बात पर पक्ष और विपक्ष दोनों एक है।
ये सवाल मेरे से है क्या?
देखिए मीना जी, ये वैसे तो समाज छात्रों के बीच जो है,
नवीन जी, मैं आपके पास आ रही हूँ इसके बाद, जगदीश जी से सुनने के बाद मैं आपके पास आऊँ।
ये छात्रों और शिक्षकों के बीच का असल में समस्या मुख्य मुद्दा है कि स्कूलों में पढ़ाई हो रही है या नहीं हो रही है, और नहीं होने के पीछे जो विभिन्न कारण सामने आते हैं उनमें एक बड़ा कारण ये आता है कि टीचर्स जो है वो मोबाइल चलाते रहते हैं, दिन भर अपनी नींद देखते रहते हैं, रील देखते रहते हैं और उनको बच्चों को पढ़ाने की तरफ उनका ध्यान नहीं जाता।
तो, तो बहुत सारी चीजें जो बच्चों और टीचर्स के बीच में ऐसी होती हैं, वो वैसे तो सुलझनी चाहिए अभिभावकों की उपस्थिति में, भाई ये इस तरह का मामला है। लेकिन जब समस्या बहुत बड़ी हो जाए तो डिपार्टमेंट के ऊपरी स्तर पर भी उसके आदेश जारी होते हैं और ये फैसले आते हैं। अब ये मोबाइल फोन के मामले में मैं तो कहूँगा कि ये अच्छा डिसीजन है। अगर मेरी व्यक्तिगत राय पूछी जाए तो मैं इस डिसीजन को अच्छा मानूंगा। और यहाँ तक डिसीजन होना चाहिए कि स्कूल का जो कंपाउंड है उसके अंदर ही मोबाइल नहीं घुसे, बच्चों को भी अलाउ नहीं किया। यहाँ देखिए सेकेंडरी तक के बच्चे जो Rajasthan में, Jaipur में खासकर स्कूलों में हैं, उनको मोबाइल ले जाना अलाउ नहीं है स्कूल में। हालांकि छुप छुपा कर कोई इनको बच्चे ले जाते हैं और उस उसका उपयोग भी कर लेते हैं कभी कभी, ये भी मैंने खुद ही देखा है।
हम्म।
लेकिन मोबाइल से जितने फायदे हैं नुकसान भी उतना ही है, अगर उसको चलाए भी रखा जाए तो। वो एक अलग मुद्दा है। आप सब लोग समझते हैं, या जितने भी लोग हैं सब मोबाइल का उपयोग करते हैं, खूब करते हैं, और कई कई लोग तो दो दो तीन तीन मोबाइल भी रखते हैं।
हम्म।
मतलब एक से काम नहीं चलता, एक से काम नहीं चलता उनका।
जी।
लेकिन सवाल ये है कि टीचर्स जो है इसको मानेंगे या नहीं, या किस तरह के विवाद होंगे।
जी, टीचर्स इसको मानेंगे या नहीं मानेंगे? नवीन कुमार शर्मा जी, टीचर्स का क्या सोचना है, शिक्षकों की क्या प्रतिक्रिया है, वो इस फैसले को सही मान रहे हैं? उनको भी लगता है कि वाकई में विद्यालय में बच्चों के साथ ही टीचर्स को ज्यादा समय निकालना चाहिए?
सभी को नमस्कार मेरा।
जी।
ये हमारे माननीय मंत्री महोदय ने जो फैसला लिया है, फैसला तो हालांकि पुराना है लेकिन लागू नहीं हुआ, कि अध्यापक मोबाइल लेकर विद्यालय नहीं आए। इस फैसले का हम स्वागत करते हैं और माननीय मंत्री महोदय से निवेदन करते हैं कि इस फैसले को तुरंत प्रभाव से लागू कराएं। इसके एक तीर से कई निशाने लगे हैं मैडम। नंबर एक, आज पूरा शिक्षा जगत और जितने भी हम सब शिक्षक हैं इस मोबाइल से बहुत दुखी हैं, परेशान हैं। कारण क्या है कि पूरे दिन हमें इस मोबाइल में उलझे रहना पड़ता है। ये अभी एक तो बयान उनका भी आया है, अभी हमारे कुछ साथी बोल रहे थे कि वो रील देखते हैं। मैडम रील नहीं देखते, आप ये देखिए कि सुबह जाते ही पहले अटेंडेंस को ऑनलाइन फीड करो, पहले ऑफलाइन अटेंडेंस करो, फिर इसको ऑनलाइन फीड करो। आपके दूध का, एम डी एम का पूरा हिसाब, खाने का पूरा हिसाब उसका फीड करो उसके अंदर। साला दर्पण की अनगणित, इसकी कोई गिनती नहीं है, वो सारी फीडिंग मोबाइल से करो। अभी आज की तारीख में क्या हुआ, कल से क्या कर रहे थे हम, सारा रिजल्ट मोबाइल से फीड कर रहे थे।
नेट नहीं चल रहा, डाटा खत्म हो गया, फिर भी उसमें लगे हैं, घर जाके कर रहे हैं, ठीक है। और तकरीबन पचास ग्रुप मोबाइल में, व्हाट्सएप ग्रुप, पचास ग्रुप हर अध्यापक के मोबाइल में मिलेंगे, जिसमें ग्रुप होंगे पी ओ का, सी बी ओ का, डी ओ का, सी डी ओ का, प्रिंसिपल का, उसके बाद सारी क्लासों के ग्रुप बना रखे हैं, वो ग्रुप होंगे, उसी में उलझे रहते हैं। अधिकांश शिक्षकों को इससे बहुत सारी बीमारियां हो गई, स्क्रीन टाइम इतना बढ़ गया है कि उसका मैं बता नहीं सकता कितना टाइम बढ़ गया। आप रील देखने की बात करते हैं कि रील देखेंगे इसमें, अरे हम उसमें इतना उलझ जाते हैं, उतने बोर हो जाते हैं कि जो जरूरी कॉल है उनको ही अवॉइड कर देते हैं कि यार हटा इसको, रखे आस पास। तो इससे फायदे क्या होंगे? फायदे होंगे कि एक तो पूरे दिन जो मोबाइल लेके हम बैठे रहते हैं ऑनलाइन, वो बंद हो जाएगा। नंबर दो, जितने भी गैर शैक्षणिक गतिविधियां हैं, खासकर बी एल ओ, बी एल ओ का कार्य क्या है, मोबाइल से होता है। अगर इसको बंद कर दिया गया और आदेश लागू कर दिया गया तो हमें बी एल ओ कार्य से मुक्ति मिलेगी। देखा जाए इस साल का अगर आकलन किया जाए तो अस्सी परसेंट शिक्षक बी एल ओ और बी एल ओ सुपरवाइजर बने हुए थे, पूरे पूरे महीने विद्यालय में नहीं आए हैं। लाख कोशिश की, हमने अपना रिजल्ट बचाना होता तो हमने एक्स्ट्रा क्लासें ली होंगी, तो पास में था वो पहुंच गया, अन्यथा हम चुनाव कार्य में लगे रहे, झोंक दिया जाता है हम लोगों को। तो एक तो बी एल ओ कार्य से हमें मुक्ति मिलेगी। अभी जनगणना में लगा देते हैं, कभी इसमें लगा देते हैं, सब ऑनलाइन सिस्टम है, तो हमें उससे निजात मिलेगी। हमारे शिक्षक बहुत खुश हैं इस निर्णय से। केवल एक ही है उम्मीद कि हमारे मंत्री महोदय से कठोरता से लागू कराएं इसको और इस पर कायम रहें, इस पर कायम भी रहें कि आदेश तो निकल गया, फिर वो ठंडे बस्ते में चला जाता है और वही शुरू हो जाती है।
जी
कल मंत्री महोदय का बयान था, कल की तारीख में बयान था और आज की तारीख में वही मोबाइल से काम कराया गया सारे स्कूलों में।
जी
तमाशा बना के रख दिया है।
जी
अध्यापक पढ़ाना चाहता है, क्लास में जाना चाहता है, लेकिन नहीं जा सकते। आधी बीमारियां, बी पी, शुगर सब मोबाइल से हुई हैं। तो हम तो बहुत स्वागत करते हैं और बहुत जल्द मंत्री महोदय का स्वागत भी करने जाएंगे उनके निवास स्थान पर कि आपने बहुत अच्छा निर्णय लिया है और इसको लागू कराएं और इस पर कायम रहे।
जी राजीव तिवारी जी, नवीन कुमार शर्मा जी को जो आशंका है, कितनी आशंका ये आपको भी नजर आती है कि सरकार के लिए इसे एग्जीक्यूट कराना आसान नहीं है?
नहीं, अगर सरकार चाहे तो एग्जीक्यूट कर सकती है, पुराना फैसला है और सही बात भी है। वैसे दिलावर जी ने कहा भी है कि ये आचार संहिता समाप्त होने के बाद फिर इसे लागू किया जाएगा। अभी आचार संहिता में एक महीना बाकी पड़ा हुआ है, डेढ़ महीना बाकी है अभी, तो डेढ़ महीने के बाद देखते हैं तब तक क्या गतिविधियां सरकारी स्तर पर और दूसरे स्तर पर, क्या उन पर दबाव आता है, शिक्षकों की ओर से दबाव आता है, क्या होता है। उसके बाद लागू होने के बाद फिर इसको अगर कठोरता से लागू नहीं करते हैं तो फिर ये सरकार की नाकामी मानी जाएगी। क्योंकि जो अभी नवीन कुमार जी बता रहे थे कि सारे काम ऑनलाइन होने से बी पी, शुगर और न जाने कौन कौन से ग्लूकोमा वगैरह कई तरीके की जो आंखों की भी तकलीफ होती है, वो सब टीचर उससे गुजर रहे हैं। लेकिन मेरा ये भी एक सोचना है इसमें कि टीचरों को बाहर जाने का काम अब कम पड़ गया। मोबाइल ऑनलाइन होने से सारी चीजें ना, टीचर्स को अब ये भी एक कम हो गया है कि पहले एक जैसे बी एल ओ का काम है, जनगणना का, का काम है या चुनाव का काम है या और दूसरे सरकारी काम है, उसमें काम होते थे तीन दिन के और टीचर चले जाते थे छह दिन के लिए। और सरकारी कर्मचारी भी जाते हैं, मैं खाली टीचर्स के लिए नहीं कह रहा हूँ ये बात। तो ऑनलाइन होने के बाद क्या है कि उनको स्कूल से ही सारी चीजें, वो जो स्कूल आवर्स में ही सारे काम करने पड़ते थे, या घर जाकर भी उसमें उनको थोड़ा बहुत जो फीडिंग बची रह जाती थी वो सब करनी होती थी। तो ये सारी चीजें कम, उनको थोड़ी सी तकलीफ जरूर होगी, लेकिन ये बहुत अच्छा फैसला है, ये सख्ती से लागू होना चाहिए। और उसमें ये नहीं हो कि उसमें एक चीज उन्होंने छोड़ी है कि प्रिंसिपल लेके आ जाएगा मोबाइल, भाई प्रिंसिपल भी क्यों लाएगा फिर, वो भी तो टीचर ही है। तो अगर किसी को इमरजेंसी में है तो लैंडलाइन फोन रखे ना वहां पे,
लेकिन स्कूल के नेटवर्क में मान लीजिए सब जगह सब जगह लैंडलाइन फोन अवेलेबल नहीं है सभी स्कूल्स में।
उससे फोन करते हैं। लेकिन लैंडलाइन सब जगह आज की तारीख में बी एस एन एल की जो लाइनें हैं वो सब जगह हैं, कोई ऐसा गांव या शहर नहीं है जहां पर ए, इसकी भले ही मोबाइल का नेटवर्क नहीं मिलेगा लेकिन बी एस एन एल का नेटवर्क मिल जाएगा, ये सब लोग जानते हैं इस बात को।
जी, तो ऐसे में हेमंत जी,
तो फिर सभी के लिए, सभी के लिए भाई, छात्रों के लिए तो
प्रिंसिपल को उस दायरे से बाहर नहीं रखना चाहिए। और क्यों रखा गया ये?
बिल्कुल नहीं रखना चाहिए। फिर प्रिंसिपल को क्यों रखा जाए भाई? प्रिंसिपल के लिए जरूरी थोड़ी है, वो अपने लैंडलाइन से अगर कोई इमरजेंसी वर्क है स्कूल आवर्स में तो प्रिंसिपल के लिए लैंडलाइन है। पहले भी तो होता था जब मोबाइल नहीं थे, तो या तो प्रिंसिपल के या जो इंचार्ज होते थे, शिफ्ट इंचार्ज होते थे, उनके रूम में टेलीफोन होता था।
बिल्कुल
अगर किसी को जरूरत है, बच्चे को जरूरत है, टीचर को जरूरत है और किसी लेखा कर्मचारी को या किसी और को जरूरत है, तो वो लैंडलाइन का उपयोग करते थे उसमें।
जी,
तो अगर फिर अगर अगर बैन किया जाए तो सब पर बैन किया जाए ये।
इस्तेमाल करते थे। तो ये ये आज जब हर जी, आज जब सब कुछ मोबाइल हो चुका है, हमको बिस्किट का पैकेट चाहिए तो मोबाइल से आ जाएगा, आइसक्रीम चाहिए तो मोबाइल से आ जाएगी, कोई किताब चाहिए तो दूसरे दिन मिल जाएगी। ऐसे में टीचर्स जो कि खुद नवीन जी यहाँ पर बता रहे हैं कि कितना ज्यादा बुरा हाल मोबाइल ने उन लोगों का कर दिया है। मोबाइल की वजह से शिक्षकों को कितनी सारी परेशानियां झेलनी पड़ रही है। हेमंत जोशी जी, ये परेशानियों से निजात लेकर अगर टीचर्स खुश होते हैं तो इसका मतलब शिक्षा के स्तर में कंपैरेटिवली तुलनात्मक रूप से बच्चों से जुड़ाव में शिक्षकों का अच्छा समय आएगा। किस तरह की प्रतिक्रियाएं आप नागौर में देख पा रहे हैं हेमंत जी?
देखिए मीना जी, नागौर के मैं आपको बताना चाहता हूँ, नागौर जिले के कई शिक्षक और शिक्षिकाएं ऐसे हैं जिनके इंस्टाग्राम फेसबुक पर लाखों की संख्या में फॉलोअर्स हैं और वो लगभग प्रतिदिन दो से तीन चार रील्स भी डालते हैं। वो स्कूल की एक्टिविटी हो, चाहे गार्डन हो, चाहे स्कूल में खुद का रैंप कैटवॉक करना जैसे वीडियो रील्स, वो खुद पूरे दिन मोबाइल पे बिजी रहते हैं। मतलब एक अन्य आय का जरिया भी उन्होंने इंस्टाग्राम और अपनी रील्स का जरिया बना रखा है। हाँ ठीक है, हर चीज के नकारात्मक प्रभाव भी होते हैं, सकारात्मक प्रभाव भी होते हैं। टीचर्स के बहुत सारा काम भी मोबाइल पर होता है आजकल। सरकार इसको यदि सख्ती से पाबंदियां जरूरी है, लेकिन यदि सकारात्मक दृष्टिकोण से यदि पाबंदियां रहे कि भाई आपको जो बी एल ओ का काम है वो उसके लिए मोबाइल आप यूज कर सकते हो, या कुछ समय घर जाके आप बी एल ओ का कार्य देख सकते हो, मोबाइल पर ऑनलाइन कर सकते हो। स्कूल टाइम में जब आप बच्चों को पढ़ाते हो, क्लासरूम में हो, स्कूल की एक्टिविटीज में हो, उस टाइम यदि आप इसका दुरुपयोग कर रहे हो, यदि तकनीक का दुरुपयोग किया जा रहा है, और मेरे हिसाब से मंत्री महोदय का भी मानना यही होगा, यही मानते हुए मंत्री महोदय ने आदेश जारी किया होगा। अब शेयर मार्केट तो संभावित रूप से शेयर मार्केट का यूज बहुत कम शिक्षक करते हैं
जी जी नहीं, उसमें बहुत सारी बातें बहुत सारी बातें तो दो सैंपल के रूप में उन्होंने दी है।
आजकल जो ट्रेंड चल रहा है।
वो कितनी रील्स देखते हैं, क्या कुछ करते हैं, कितने फॉरवर्ड करते हैं, कितने एजेंडा चलाते हैं, ये सारी बातें मंत्री महोदय बोल नहीं पा रहे होंगे।
जी जी जी
हितेंद्र शर्मा जी, सवाल ये है कि जो जो बात पौरुष भारद्वाज जी ने कही कि मुमकिन नहीं हो पाया, फैसला तो हमारा ही है, आप कोई नया फैसला नहीं दे रहे हैं, तो आप इसे मुमकिन कैसे बनाएंगे?
हाँ हाँ।
पिछली सरकार जिसे जिस काम को कर नहीं पाई, इसके सामने जो चुनौतियां आएंगी उससे पार कैसे पाएंगे आप? सख्ती एक रास्ता है, शिक्षकों को साथ लेना दूसरा रास्ता है। अब अगर आप शिक्षकों को फोन मोबाइल लाने नहीं दे रहे हैं और आप उनसे मोबाइल पर उसके बाद काम करवाएंगे तो एक एक बहुत रिएक्शन इस तरह का आएगा कि हम घर आकर क्यों काम करें सरकार का। तो सरकार ने उसके लिए क्या योजना बनाई है कि इसे एग्जीक्यूट कैसे करेंगे?
उस आदेश में स्पष्ट लिखा हुआ है कि स्कूल परिसर और कक्षा कक्ष में मोबाइल का उपयोग नहीं करना। अगर किसी शिक्षक की ड्यूटी दूसरी जगह पे लगाई जाती है, अन्य जगह पे लगाई जाती है, तो वहां पे स्कूल परिसर नहीं है, वो कक्षा कक्ष नहीं है। मोबाइल का उपयोग अगर वहां पे आवश्यक है तो वो मोबाइल का उपयोग करेंगे। उस आदेश में भी जहां तक मैंने पढ़ा था और जितना मैं समझ पाया कि शिक्षा कार्यों के लिए भी अगर मोबाइल आवश्यक है, किसी शिक्षा कार्य के लिए अगर मोबाइल आवश्यक है तो उस समय उसका उपयोग होगा। ये मैंने जितना पढ़ के और उसको समझ पाया था, मैं शिक्षक नहीं हूँ, मगर जितना मैं उसको पढ़ के समझ पाया था तो यही था। और इस पूरे पैनल की तरफ से एक ही बात निकल के आई सबसे ज्यादा, वो आदेश को अच्छा आदेश है, सब लोग मिलकर इसको मूल रूप से लागू कराना, इसके लिए जो मूल प्राथमिकता सबकी तरफ से तय की गई है वो ये है कि ये आदेश लागू हो। तो उस आदेश को लागू कराने के लिए सरकार पूरा प्रयास करेगी। शिक्षक की जागरूक वर्ग है, सब लोग इसमें कोऑपरेट करेंगे ऐसा मेरे को लगता है। और इस आदेश का शिक्षकों को भी लाभ मिलेगा और छात्रों को भी लाभ मिलेगा, ये तय है।
हितेंद्र जी, जैसे पूरे पैनल में सभी लोगों ने ये माना कि ये अच्छा फैसला है, वैसे ही सबने ये भी जाना और बताया कि ये पुराना फैसला भी है, ये नया नहीं है। और फिर ये भी समझ में आया कि ये पुराना फैसला जब पिछली सरकार ने लिया था दो हज़ार उन्नीस में, उसके बाद संभव नहीं हो पाया इसे धरातल पर उतारना। उसमें एक बड़ा कारण कोविड था, कोरोना था, जिस वजह से बच्चे घरों में कैद हो गए थे और मोबाइल पर ही सारी दुनिया बच्चों की आकर सिमट गई थी। पौरुष भारद्वाज जी, सरकार को कोरोना को अगर छोड़ दें तो इसे एग्जीक्यूट करने में और क्या परेशानियां आ सकती हैं जो आपको आई, जिसे हितेंद्र शर्मा जी और उनकी सरकार को ठीक करना चाहिए, दुरुस्त करना चाहिए?
देखिए मीना जी, मैंने जैसा कि पहले कहा कि माननीय मंत्री जी को सिर्फ एक जनता में शगुफा छोड़ने की आदत है। पहले उन्होंने सूर्य नमस्कार वाली बात कही, बाद में समान ड्रेस वाली बात कही, और आप लोग मीडिया वाले उनके बयानों को खट से लपक लेते हैं और फिर उसको हाइप कर देते हैं, तो मंत्री जी को मजा आ रहा है असल में। मैं आपसे इस बात को कहना चाहूंगा कि देखिए प्रैक्टिकल चीजें क्या हुई, आप इस बात को देखिए। हम लोगों ने इसको लागू किया। मैं कल एक चैनल पे बैठा हुआ था, उसने राज्य के अनेक जिलों में स्कूलों की दशा का स्टिंग ऑपरेशन किया और वहां पे उनके लाइव रिपोर्टर जुड़े हुए थे। Jaipur के पास में एक स्कूल है कि वहां पे उनके रिपोर्टर ने बताया कि पंद्रह दिन तक वहां पे प्रिंसिपल नहीं आए और वहां के जो टीचर्स थे वो प्रिंसिपल की अटेंडेंस लगा रहे थे। तो मैं आपसे बोल रहा हूं कि जहां पे आपकी पंद्रह दिन की अटेंडेंस प्रिंसिपल बिना आए उसके टीचरों ने उसके साइन कर दिए या जो भी सिस्टम बैठा तनख्वाह ले गया, तो आप उसकी निगरानी किस प्रकार से करेंगे बताइए आप मुझे। आपने सिस्टम लागू कर दिया, उसके बाद जैसा कि अभी नवीन कुमार जी ने बताया कि इनको छोटी छोटी चीजें कि स्कूल में कितना दूध बचा है, कितनी सब्जी बची है, क्या रिजल्ट की शीट का मामला हो या जनगणना का मामला हो या बी एल ओ का मामला हो, तमाम चीजें इनको मोबाइल में फीड कर करके इनको सरकार तक पहुंचानी पड़ती है। तो आप इस चीज का क्या समाधान निकालेंगे? और दूसरी बात, आपने चलिए इस चीज का भी समाधान निकाल दिया, सबसे बड़ी बात निगरानी कैसे करेंगे? क्या आप कैमरा लगाएंगे? नहीं लगा सकते आप, संभव नहीं है चीजें। क्या आप विद्यालयों पे आप एक दूसरे के टीचर्स को एक दूसरे पे के दुश्मन बना के रखना चाहते हैं कि भाई तू मुझे इसकी खबर दे, मैं तेरे को, जैसे पुलिस देती है मुखबिर को पैसा देती है, ऐसा कोई चीजें प्रैक्टिकल मीना जी पॉसिबल नहीं है चीजें ये। आप शिक्षा की गुणवत्ता पे आपको ध्यान देना चाहिए। महात्मा गांधी विद्यालयों को बंद करने के बजाय उनकी संख्या बढ़ाने पे आपको ध्यान देना चाहिए।
टीचर्स को एक अच्छी ट्रेनिंग दिलाने पे आपको ध्यान देना चाहिए। राज्य के विद्यालयों को केंद्रीय विद्यालयों की तर्ज पर विकसित करने पे आपको चर्चा करनी चाहिए। मंत्री जी को मैं सुझाव देना चाहूंगा आपके चैनल के माध्यम से कि अनेकों विषय के जिसपे आप ठोस रणनीति और ठोस फैसले के साथ चलेंगे तो निश्चित तौर पर इससे ज्यादा आपको लोकप्रियता भी मिलेगी और जनता का भी भला होगा। परंतु ये फैसले जो आप ले रहे हैं जिस प्रकार से, सिवाय सस्ती लोकप्रियता के कुछ नहीं है और इसको प्रैक्टिकल धरातल पर संभव नहीं होगा। मीना जी, इनको हर चीज में कदम कदम पे टीचर्स को सरकारी दायित्व निभाने के लिए मोबाइल की जरूरत पड़ती है। और सबसे बड़ी बात, निगरानी कैसे रखेंगे? अब अभी ये बैठे हैं, जितेंद्र जी बैठे, कल एक दूसरे टीवी चैनल पे इसी बारे में और डिबेट थी उस स्टिंग ऑपरेशन वाले चैनल के अलावा, तो वहां पर भाजपा के बहुत सीनियर प्रवक्ता बैठे हुए थे। मैं उनसे बार बार यही सवाल पूछा था और एंकर भी पूछ रहे थे, साहब आपने नियम, आपने फैसला तो दे दिया, इसको आप लागू कैसे करेंगे बताइए। वो जवाब नहीं दे पाए। उनसे सारे एंगल से एंकर साहब ने भी पूछा, मैंने भी पूछा और जवाब नहीं दे पाए। तो मैं आपको इस बात को निश्चित तौर पे कह रहा हूँ, आप और हम बैठ करके दो महीने बाद में भी तो आचार संहिता हटेगी, उसके बाद ये फैसला लागू होगा। हम दो महीने बाद में, छह महीने बाद में चर्चा करेंगे। मैं आपको बताऊंगा कि ये चीज संभव नहीं है सिवाय मंत्री जी के सस्ती लोकप्रियता अर्जित करने के लिए दिए गए वक्तव्य के अलावा। मैं ये बात कहना चाहूंगा आपसे।
ये तो मंत्री जी की बात हो गई कि वो सस्ती लोकप्रियता हासिल करना चाह रहे हैं, पर आपके पास तो रास्ता है लपकने का, जो हम लपक रहे हैं, जिसपे मुझे आपसे दरअसल तो मीडिया का काम तो जिम्मेदारी से विषयों को उठाना है और आप तक सोचना समझाना भी है कि भाई हितेंद्र शर्मा जी और उनकी सरकार जो कर रही है, अगर वो सही नहीं कर रही है और आपको लगता है सही नहीं है, तो आपके पास रास्ता है सरकार को बताने का कि आप गलत कर रहे हो। अब सरकार आप ही के फैसले को, आप ही के फैसले को सरकार एक बार फिर से एग्जीक्यूट करने की तैयारी कर रही है, तो आपको ये समझ में, मुझे समझ में आता है कि आपने जितनी परेशानियों का सामना किया, ये सरकार भी उन परेशानियों का सामना करेगी, लेकिन आप विफल हो गए तो ये सरकार भी विफल हो जाएगी, ये तो जरूरी नहीं है।
मीना जी देखिए,
नवीन कुमार जी, सफलता और विफलता दोनों किसी भी फैसले के साथ जुड़े हुए होते हैं। जिन आशंकाओं की पुरुष भारद्वाज जी चर्चा कर रहे हैं वो बहुत स्वाभाविक है। हमारे यहाँ खास करके बहुत ही जबरदस्त शैक्षिक व्यवस्था में हम देखते हैं, बहुत सारे प्रिंसिपल्स को हम देखते हैं, सुबह जाते हैं, खुद सिग्नेचर करते हैं, फिर वापस आ जाते हैं। खास करके जो महिलाएं होती हैं, आके घर में झाड़ू पोछा बर्तन सब करती हैं और उसके बाद वापस जाती हैं, उसके बाद वापस जाके वहां पे एक अपना चेहरा दिखाती हैं, फिर वापस आती हैं। पुरुष भी ऐसा करते हैं। सवाल ये है कि इसके एग्जीक्यूशन में जितनी चुनौतियां हैं नवीन कुमार जी, वो नवीन चुनौतियां इतनी भारी हैं कि इस फैसले को लागू करना मुमकिन नहीं है।
बिल्कुल मैडम, पहले तो मैं आपकी इस बात का जवाब दूं कि कुछ आते हैं शकल दिखा के चले जाते हैं, वास्तविकता यह है कि हम सोच के आते हैं कि कल विद्यालय में क्या पढ़ाना है और उसके विकास के लिए हमें क्या करना है, लेकिन रात को इतनी पत्र आ चुके होते हैं व्हाट्सएप पर, उनकी डाकें तैयार करते हैं। तीस साल हो गए, आज भी शिक्षा विभाग में कोई फोर्थ क्लास चतुर्थ श्रेणी कर्मचारी की भर्ती नहीं हुई है, और जो थे वो सेवानिवृत्त हो गए। कितने विद्यालय हैं जहाँ फोर्थ क्लास है? नहीं है। अब वो सूचना लेकर वो आदमी कहाँ जाएगा? वो प्रिंसिपल साहब जाएंगे खुद, या या निवेदन किया जाएगा किसी अध्यापक को कि आप इसको पहुंचा के आइए तुरंत। अब वो do office या सी बी ओ ऑफिस वहां लेके जा रहा है। जब वो जा रहा है तो सबने देखा कि अध्यापक अभी तो आया था और आगे चल भी दिया, ये पता नहीं कि वो कहाँ जा रहा है। कलेक्ट्रेट से आगे डाक तुरंत पहुंचानी है, जिला परिषद पहुंचानी है, कौन करेगा इस काम को? तो फोर्थ क्लास तो आपके पास एक भी नहीं है, सफाई कर्मचारी कोई है नहीं। तो ये चीजें कह देना कि शिक्षक आया और आके चला गया बिना उसकी जानकारी के कि है क्या स्थिति। तो अभी हमारे एक साथी बोल रहे थे कि आज से बड़ा काम आसान हो गया, बी एल ओ का काम कहाँ से आसान हो गया काम? डोर टू डोर जाना पड़ता है घर घर, पर्चियां बांटी अभी इलेक्शन में तो वो ऑनलाइन बट गई? नहीं बटी। तीसरी बात, जो काम हम ऑनलाइन कर रहे हैं वो ऑफलाइन भी करना पड़ रहा है। अटेंडेंस पहले रजिस्टर में होती है, उसके बाद उसको ऑनलाइन किया जाता है। दो घंटे लेके बैठे रहे, मोबाइल क्लास सफर कर रही है आपकी, ठीक है। वही हर काम, कोई सा भी काम ले लो आप, वो ऑफलाइन भी हो रहा है और ऑनलाइन भी हो रहा है। ऑनलाइन बना तो हमें लगा कि बहुत अच्छा काम होगा इससे, लेकिन हो क्या रहा है अभी भी कि शिक्षा विभाग का कोई सा भी दफ्तर हो, एक सूचना हमने ऑनलाइन भेज दी, लेकिन उसकी हार्ड कॉपी भी वो मंगाते हैं, आप हार्ड कॉपी भेजिए। कहाँ कहाँ सुविधा मिली इससे? तो ये ये बात, दूसरी ये बात अभी सही थी कि इसको लागू करना थोड़ा कठिन है। कठिन इसलिए कि हम ऑनलाइन निर्भर हो चुके हैं। अब आज अभी विधानसभा क्वेश्चन है, वहां से तुरंत आता है इसका जवाब अभी दो, केवल व्हाट्सअप कर दिया, आप भेजिए इसको। अब वहां से पत्र यहाँ आएगा, फिर उसका जवाब जाएगा, ये संभव नहीं है। जब ऊपर से आजकल सूचना मांगी जाती है निदेशालय से, वो जे डी साहब को भेजते हैं, जे डी साहब डी ओ को भेजते हैं, डी ओ सी बी ओ को भेजता है, सी बी ओ सी आर सी को भेजता है और सी आर सी प्रत्येक विद्यालय में भेजता है। अब वो कहते हैं तुरंत भेजो सूचना को, तो वो व्हाट्सएप के माध्यम से ही चलती है वापस, और वो तुरंत सूचना पहुंचती है। अब वो वहां से पत्र भेजेंगे, पत्र भेजेंगे कहाँ से? फोर्थ क्लास उनके पास भी नहीं है। तो सिस्टम ऐसा बन चुका है, तो मुझे नहीं लगता कि इसको ये लागू होगा।
अब दो बातें इसमें हो कि नहीं साहब क्लास में और स्कूल परिसर में मत रखो, वहां जाके इसको रखो, तो वहां जाके क्यों?
नवीन जी, नवीन जी, नवीन जी, आपकी बात में बहुत जबरदस्त विरोधाभास है। एक ये कि आप कहते हैं कि ये फैसला बहुत बड़ा है, अच्छा है। दूसरा आप ये भी बता रहे हैं कि इस फैसले को लागू करना मुमकिन नहीं है। इस विरोधा
मैं यही कह रहा था कि हम ये देखते हैं कि मंत्री महोदय और विभाग के अधिकारी इस फैसले पर कब तक कायम रहते हैं। हम इसका स्वागत करते हैं कि फैसला बहुत अच्छा है, इससे शिक्षा में सुधार होगा। निश्चित रूप से शिक्षक क्लास में जाएगा, पढ़ाएगा उसको, उसके दिमाग में एक ही चीज होगी कि मुझे पढ़ाना है। आज हम सोच के आते कि पढ़ाना है, लेकिन ये इतने जो व्हाट्सएप पे इतने आते हैं और ग्रुप नहीं चेक करो तो दिक्कत। आज हर काम उसी पर हो रहा है व्हाट्सएप पर, तो उसमें हमारी छवि भी खराब हो रही है, इसमें नो डाउट कि भाई आपको पता नहीं हम क्या देख रहे हैं। हो सकता है अभी एक हमारे साथी बोल रहे थे कि किसी ने रील बना ली कि इसको फॉलोअर हैं, भाई कितने होंगे? तीन लाख में से एक दो, दस परसेंट, पांच परसेंट, एक परसेंट होगा ऐसा, बाकी नहीं है, नहीं होंगे।
एक परसेंट नहीं है, एक परसेंट है नहीं।
एक परसेंट भी नहीं।
हाँ
हाँ, तो बाकी नहीं होंगे, बाकी तो चाहते हैं क्लास में जाएं। इस बी एल ओ के कार्य के लिए door to door pulse polio के अभियान में इंजेक्ट डोर टू डोर जाने में कोई भी अध्यापक या अध्यापिका नहीं चाहते। आप खुद कल्पना करिए, ऐसी दोपहरी में कौन जाना चाहेगा? जिसके घर हम जा रहे हैं वो हमें किस तरह से ट्रीट कर रहा है? क्या हमारा यही यही गरिमा है, यही हमारा पद है?
जी, ये तो एक पुरानी और लंबी बहस है कि शिक्षकों से शिक्षकों से शिक्षा के अलावा किस तरह का काम करवाना चाहिए, ये एक लंबी बहस है, लेकिन ये अलग विषय है, विषय अलग है।
तो कोई नहीं जाना चाहता, ले, लेकिन मजबूर ले, लेकिन मैडम ये मजबूरी है,
वो काम कराना चाहिए कि नहीं कराना चाहिए सरकार को, वो एकदम अलग विषय है। विषय ये है कि शिक्षकों को विद्यालयों में फोन ले जाना चाहिए कि नहीं ले जाना चाहिए। मान लो विद्यालय के बाहर, क्योंकि हितेंद्र जी जैसा बोल रहे हैं कि भाई विद्यालय के बाहर आपको काम है तो आपको मोबाइल लेकर जाना ही पड़ेगा, मुद्दा ये नहीं है, मुद्दा दोनों अलग अलग है।
बिल्कुल नहीं ले जा।
शिक्षकों से क्या काम कराना है आपको शैक्षिक शिक्षण शिक्षण के अलावा, वो पूरी अलग बहस है। इस वक्त बहस ये, क्योंकि कई सारे प्राइवेट स्कूल्स भी हम जानते हैं जहां पर टीचर्स को मोबाइल ले जाना अलाउड है, लेकिन उनके रिसेप्शन पे उनके मोबाइल जमा हो जाते, उसके बाद छुट्टी होने के बाद सब लाइन लगकर टीचर्स अपने अपने मोबाइल कलेक्ट करते हैं। ऐसे भी कुछ स्कूल्स हैं। लेकिन क्या वाकई में उस लाइन की भी जरूरत है, जबकि स्कूल में लैंडलाइन है, स्कूल का एड्रेस सबको पता है, स्कूल के लैंडलाइन पे फोन करके कोई भी परिवार अपने परिवार के किसी भी टीचर से बात कर सकता है। तो वाकई में हमारी मोबाइल पर इतनी ज्यादा जो निर्भरता हो गई है, इतनी ज्यादा, मतलब हम उसके दरअसल तो एडिक्शन लेवल आ गया है और सबका आ गया है। ऐसा नहीं है कि खाली शिक्षक हैं, टीचर्स भी हैं, स्टूडेंट्स भी हैं और हम सब पेरेंट्स भी। घर में बच्चे बैठे हुए हैं, पेरेंट्स भी बैठे हुए हैं, सब अपने अपने मोबाइल में व्यस्त हैं। ऐसी तस्वीरें आजकल बहुत बड़ी संख्या में आती है।
सवाल ये है कि इस फैसले से गुणवत्ता शिक्षा की कितनी आएगी या नहीं आएगी, और क्या सरकार इसे एग्जीक्यूट कर पाएगी या नहीं कर पाएगी। ओम कटारा जी लगातार जुड़ने का प्रयास कर रहे हैं, लेकिन जूझ रहे हैं, संघर्ष कर रहे हैं इंटरनेट से। राजीव तिवारी जी मैं आपके पास आऊंगी, लेकिन जगदीश जी, जगदीश जी फैसला सही है, अच्छा है, इसमें सब पूरा पैनल एक साथ है। अब एग्जीक्यूशन की बात है, खुद नवीन जी बोल रहे हैं ये संभव नहीं हो सकता। पौरुष भारद्वाज जी सत्ता में रहे हैं, पांच साल प्रयास कर लिए, संभव नहीं कर पाए। तो ऐसे में जगदीश जी ये सिर्फ जो पौरुष जी आरोप लगा रहे हैं, जिनको लगता है कि ये एक दो दिन, दो चार दस दिन का शगुफा मात्र बनकर रह जाएगा, मंत्री महोदय थोड़ी सुर्खियां बटोर लेंगे और फिर वही ढाक के तीन पात।
मीना जी, ऐसा है, इसके लिए मॉडलिटी तय करना बड़ा मुश्किल का काम है। मैं भारद्वाज जी की बात से सहमत हूँ कि इसको इम्प्लीमेंट कैसे किया जाएगा। प्रायोरिटी क्या है आपकी? प्रायोरिटी कक्षा में उपस्थिति कराना, टीचर की उपस्थिति को सर्टेन करना है, या स्कूल में मोबाइल की एंट्री बंद करनी है, बस केवल ये। तो फिर आपने इतने सारे काम जो मोबाइल पर डिपेंडेंट कर लिए हैं अभी तक डिपार्टमेंट, जैसा कि ये ये नवीन जी बता रहे हैं कि कितने काम उनको करने पड़ते हैं, इसमें रेस्पॉन्ड भी मोबाइल पर ही करना पड़ता है। आजकल तो ये हो गया ना कि व्हाट्सएप पे आपको एक ऑर्डर भेजा या आदेश दिया कोई भी, और जवाब भी चाहते हैं कि एक घंटे में मिल ही जाए वो, तो कैसे करेगा टीचर? और फिर टीचर को कभी भी दोषी ठहराया जा सकता है कि आपको ये भेजा था, ये हुआ नहीं, ये फला, ये लिखाना। तो ये एक अलग किस्म की कन्फ्रंटेशन चालू हो जाएगी ऑफिसर्स और टीचर्स के बीच में। मतलब एग्जीक्यूटर्स जो हैं उनके और टीचर्स के बीच में एक कन्फ्रंटेशन बन जाएगा ये। कहीं कहीं जो है, है मान लीजिए प्रिंसिपल है, वो किसी टीचर को मना करते हैं कि आप ये मोबाइल फोन मत चलाइए, और वो कहेंगे कि मैं तो ये गवर्नमेंट का ही काम है, यही कर रही हूँ बैठकर, तो दिखाओ ये वो झंझट होगा रोज, फिजिकल झगड़े तक हो सकते हैं, मैं ये मानता हूँ इसमें। तो ऐसी सूरत में गवर्नमेंट के जो ऑफिसर हैं, जो इम्प्लीमेंट करने वाले हैं, उन तक को भी सावधानी बरत कर और पहले इसके नियम तौर तरीके कुछ न कुछ बनाने चाहिए, किन किन परिस्थितियों में मोबाइल अलाउ किया जाएगा, किन किन में नहीं किया जाएगा। या तो केवल इतना सा हो कि भाई क्लास में मोबाइल नहीं जाएगा किसी भी सूरत में, समझ में आता है। जिस टीचर को क्लास अटेंड करने के लिए जाना है वो अपना मोबाइल प्रिंसिपल के कमरे में या स्टाफ रूम में जहाँ भी चाहे वहाँ रखें, लेकिन लेके नहीं जाएगा। लेके जाता है तो ऑफ कर दो, फोन ही बंद कर दो। तो मॉडलिटी जो है इसकी तय करना बहुत मुश्किल का काम है, और ये जब तक तय नहीं होगी तब तक ये कंफ्यूजन क्रिएट करता रहेगा स्कूलों में, और झंझट ही ज्यादा होंगे।
तो झंझट मिटाने का झंझट मिटाने का एकदम सीधा तरीका है कि मोबाइल लेकर ही नहीं आए।
आप अभी राजीव जी बात
तो राजीव तिवारी जी, वाकई में ये इतना मुश्किल है? सुबह सात, साढ़े सात, आठ बजे से स्कूल शुरू होता है, दो, ढाई, तीन बजे तक स्कूल बंद होते हैं। इस पीरियड में आप अगर मोबाइल से दूर हैं, क्योंकि वो वो समय बहुत पुराना नहीं है जब ऐसा था कि मोबाइल नहीं होते थे, आपके हाथ में था ही नहीं मोबाइल, तब भी तो आप रहते थे। अब अगर आपको मोबाइल पे कुछ काम करना है विद्यालय से जुड़ा हुआ या व्यवस्था से जुड़ा हुआ, तो वो आप घंटे भर समय निकाल के स्कूल से घर पहुंचकर शाम को भी कर सकते हैं। क्योंकि एक एक हमेशा ये बहस भी रही है कि शिक्षकों का समय जो है, मतलब सरकारी नौकरी में अगर शिक्षक की नौकरी मिल जाए तो उससे बढ़िया कुछ भी नहीं है। खास करके महिलाओं को तो भेजा इसीलिए तो आपकी आराम की नौकरी है, साल में तीन महीने छुट्टी है, उसके बाद भी आधा दिन जाना है, उसके बाद आपका पूरा समय घर पे है। तो ये ये वाकई में बहुत मुश्किल है जिसकी चिंता सबको नजर आ रही है, या फिर ये चिंता हमें इस वक्त ने ज्यादा ओढ़ा दी है? राजीव तिवारी जी,
देखिए, चिंता तो क्या, सबसे बड़ी बात यह है कि शिक्षकों को अन्य कार्यों में लगाया ही क्यों जाता है। उनको विशेष रूप से शिक्षण कार्य के लिए ही जब उनकी नियुक्ति होती है तो अगर वही काम वो करें। अब अभी मेरे को साथी कह रहे थे कि बाद में कर लें, आपने भी कहा कि भाई स्कूल से घर जाने के बाद वो बाद का काम कर लें, क्यों कर लें भाई? उनके जो ड्यूटी आवर्स फिक्स हैं उसमें जो काम कराना है वो कर उनसे, बाकी उनको अपने परिवार के लिए भी तो समय चाहिए। दूसरे दिन जो स्टूडेंट्स को नई शिक्षा देनी है, नया पाठ पढ़ाना है, उसकी प्रिपरेशन के लिए भी तो समय चाहिए। अब वो वहां जाकर बी एल ओ का काम भी घर से कर लें और वो जनगणना का काम भी कर लें, पल्स पोलियो का काम भी कर लें और दूसरे काम क्यों कर लें? शिक्षक को समझ क्या रखा है आखिर? इतने मल्टीपर्पज काम के लिए क्या उतनी फिर उनको सैलरीज भी दें, अलग अलग जो काम लिए जाते हैं उसके अलग से भत्ते तय किए जाएं। तो जब बाकी लोगों से वो काम क्यों नहीं कराए जाते? सचिवालय के कर्मचारियों से वो काम क्यों नहीं कराए जाते?
तो उन सारे कामों से उन कामों से मुक्ति उन कामों से मुक्ति मिल जाती है जगदीश जी, उन का राजीव जी, उन कामों से मुक्ति मिल जाती है और आपको सिर्फ जाकर पढ़ाना है, तब इसे एग्जीक्यूट करना, तब इसे इस फैसले पर सरकार के लिए बने रहना इतना मुश्किल नहीं है आपके हिसाब से।
चिकित्सा कर्मियों से वो क्यों नहीं काम कराए जाते? तब बिल्कुल मुश्किल नहीं होगा। तब तो यही है ना कि आप स्कूल तक मोबाइल ले जाइए, उसको जमा कराइए और जब स्कूल ऑफ हो जाए उसके बाद आप अपना मोबाइल कलेक्ट कीजिए, अपने जो मर्जी कीजिए। उसके बाद मोबाइल से जहां आपको संपर्क करना है, बातचीत करनी है और कोई आपको जैसे हेमंत जी कह रहे थे रील बनाते हैं, फॉलोअर्स होते हैं, वो सब काम करो ना आप।
लेकिन इस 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 बात में इस बात में राजीव जी, इसमें फिर वही चिंता होगी, इसमें फिर वही मिली भगत होगी, जैसा कि अभी कहा कि भाई पंद्रह पंद्रह दिन तक शिक्षक आए नहीं, प्रिंसिपल से मिली भगत थी तो आपने अटेंडेंस लगा दी। आपस में चार पांच लोगों का स्टाफ है, चारों पांचों एकजुट है,
नहीं भाई, जब मोबाइल काम ही में नहीं आना है, मोबाइल का काम ही नहीं होना है, तो फिर अटेंडेंस तो रजिस्टर में ही होगी ना, वो ऑनलाइन थोड़ी हो जाएगी फिर। उसके बाद मंत्री जी हैं, इतना बड़ा शिक्षा विभाग का और शिक्षा अधिकारियों का इतना बड़ा अमला है, वो सरप्राइज विजिट करें, वहाँ सब जगह जाके चेकिंग करें।
अटेंडेंस नहीं, मोबाइल मोबाइल पर मोबाइल पर शेयर मार्केट और रील देखने का जो
महीने में कम से कम दो बार एक स्कूल का तो निरीक्षण होना ही चाहिए। फिर काहे के लिए इतने सारे डी ओ और ये डिस्ट्रिक्ट एजुकेशन ऑफिसर सब और जितने ये दूसरे निदेशालय में लोग बैठते हैं, क्यों बैठते हैं, क्या काम है उनके पास? सिर्फ आदेश जारी करने का काम है या सारी रिपोर्ट्स लेने का काम है या रिपोर्ट्स बनाने का काम है या दूसरे काम ओढ़ने का? मैं तो उसके साफ बोल रहा हूँ, दूसरे काम ओढ़ने का दबाव है। सरकार में कहीं कोई काम नहीं हो रहा, शिक्षा विभाग को दे दो, शिक्षकों के ऊपर सौंप दो, ये कर लेंगे सारा काम।
जी हम्म
क्यों कर लेंगे भाई?
जी जी
भाई जब आप शिक्षकों पर इतनी सारी पाबंदियां लादना चाहते हो और वो काम भी उनसे उन्हीं चीजों से कराना चाहते हो, तो एक चीज को तो आपको सेलेक्ट करना पड़ेगा ना।
जी तो सरकारी विद्यालयों के शिक्षक
आज मैं पत्रकारिता भी कर लूं और मैं जाके दूसरा किसी शिक्षा विभाग में शिक्षक का काम भी कर लूं, कैसे कर सकता हूं मैं दो काम?
जी जी
या तो दोनों से फिर मैं उतना जस्टिफाई नहीं कर पाऊंगा उन कामों को। तो बच्चों की शिक्षा शिक्षा पर ध्यान शिक्षा पर ध्यान देना है तो ये सारी चीजों से शिक्षकों को अलग करना होगा दूसरे कामों से, और स्कूल पर ही, शिक्षा पर ही उनसे पूरा ध्यान दिलाया जाए, उनकी रेगुलर चेकिंग हो, उसके किस तरीके के रिजल्ट आते हैं उसी आधार पर उनका प्रमोशन और वो सारी चीजें तय हो, तब जाके आप देखिए कि शिक्षा का स्तर भी सुधरेगा, सारी चीजें भी होंगी।
संभव नहीं है, कैसे होगा, कैसे होगा, कोई भी हो चाहे। हम्म मास्टर साहब मास्टर साहब मास्टर जी, राजीव जी
पौरुष भारद्वाज जी जैसे कह रहे हैं कि वो आ, महात्मा गांधी इंग्लिश स्कूल बंद करने की बात चल रही है और आ भी रही है मीडिया में रोज बात, तो वो भी नहीं हो पाएगा और उन स्कूलों में और स्तर सुधरेगा, नई ट्रेनिंग्स करेंगे शिक्षक
नहीं, पौरुष पौरुष भारद्वाज जी का तो ये कहना है कि महात्मा गांधी जो स्कूल बंद करने के लिए जो फीडबैक फॉर्म भरा गया है और उससे जो स्टूडेंट्स की जो रिएक्शन आ रहे हैं, सरकार उससे डर गई है क्योंकि महात्मा गांधी स्कूल बंद नहीं होने चाहिए।
स्कूल। तो आप ये देखिए कि स्टूडेंट्स के रिएक्शन क्यों आ रहे हैं, क्योंकि उन स्कूलों में शिक्षक उस स्तर के नहीं है जो कि प्राइवेट स्कूल्स में है।
हाँ
हालांकि पढ़े लिखे वो उनसे ज्यादा हैं, दो दो बी एड एम एड सारी चीजें किए हुए हैं, लेकिन उनके पास ये जो अतिरिक्त काम है वो उनकी पढ़ाई में बाधा बनते हैं सबसे ज्यादा।
जी।
तो जैसे ही उनका शिक्षकों का स्तर सुधरेगा, उनकी ट्रेनिंग होगी, इंग्लिश के लिए इंग्लिश के टीचर्स नियुक्त किए जाएंगे और दूसरे जो hindi medium है उसमें hindi medium के टीचर्स लगेंगे और उनकी बाकायदा ट्रेनिंग होगी।
शिक्षकों को
जब दूसरे अन्य कामों से उनको निजात मिलेगी तो बहुत सारे डेवलपमेंट के उनके काम हो जाएंगे।
हम्म
शिक्षा का स्तर तो अपने आप देखिए कितना आगे बढ़ जाएगा।
दूसरे कामों में आजकल दूसरे कामों में दूसरे कामों में आजकल शिक्षकों ने खुद भी एक काम बढ़ाया है, यूट्यूब वीडियो बनाना, रील्स बनाना और उसके बाद अपने स्टूडेंट्स प्राइवेट के लिए तैयार करना।
भाई जब आप मोबाइल तो मोबाइल पे तो बैन ही लगा रहे हो ना, वो मीम्स बनाए, घर जाके बनाए ना, कुछ भी बनाए,
जी ठीक है, बिल्कुल
उससे कौन रोक रहा है। लेकिन जो स्कूल आवर्स हैं आठ घंटे, नौ घंटे, सात घंटे, उसके अंदर तो वो वहां पे शुद्ध रूप से शिक्षा का काम ही करें ना। वहाँ शिक्षण का काम अच्छा होगा तो आप देखिए कि आगे जनरेशन सुधर जाएंगी हमारी।
जी।
तो
नवीन जी।
प्रोफेसर तिवारी जी का बहुत बहुत धन्यवाद कि उन्होंने बहुत सारी बातें उठाई इसमें, लेकिन मैं आपको थोड़ा सा तो मैं आपको करेक्ट करना चाहता हूं कि अभी आपने कहा कि साढ़े तीन महीने की छुट्टियां शिक्षक को मिलती हैं, ऐसा नहीं है।
नहीं नहीं, मैंने कहा नहीं, मैंने ये कहा कि ऐसा परसेप्शन बनाया जाता है, ऐसा कहा जाता है हमारे समाज में, और बहुत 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 प्रचलित है ये।
हाँ, तो मैं बिल्कुल बिल्कुल तो मैं
मुझे याद है कि मेरे मैं
हाँ मैं, मैं थोड़ा सा उसको करेक्ट कर, मैं थोड़ा सा करेक्ट कर देता हूँ कि Rajasthan में अदर कर्मचारी के लिए फाइव डे वीक है, पांच दिन उनको ऑफिस जाना होता है और, और शिक्षक को छह दिन जाना होता है स्कूल में, तो प्रत्येक शनिवार की उनकी छुट्टी रहती है।
हाँ
आप एक साल के शनिवार काउंट कर लीजिए कितने महीने हो गए। तो ये कह देना कि भाई इसको ज्यादा है, चलो ये अलग विषय हो सकता है। दूसरा, अभी बात हो रही थी उसी की कि रील बनाना है, वीडियो बनाना, जितने भी कार्यक्रम होते हैं विभाग के, आप मान लीजिए वो वार्षिक उत्सव या साइकिल वितरण हो, ड्रेस वितरण हो, पुस्तक वितरण हो, या निबंध कोई प्रतियोगिता हो, या किसी भी महापुरुष की जयंती हो जो विद्यालय में मनाई जाती है, उसके लिए एक ही आदेश आता है कि इसके दो फोटो अपलोड कर, अपलोड कीजिए तुरंत। फोटो खींचे जाते हैं, इसका एक वीडियो बनाइए, वीडियो बना के विभाग को भेजा जाता है। हो सकता है कि विभाग के अधिकारियों को आदेश हो गया, आप वहां जाके देखिए, स्कूलों में दौरा करिए, चेक करिए, वो नहीं करते होंगे तो वो वीडियो मंगा लेते हैं, फोटो मंगा लेते हैं, तो अपलोड होता है वो। तो इसलिए हाथों में मोबाइल रहता है। अभी आप देखेंगे वृक्षारोपण कार्यक्रम होगा, हरित वाटिका चलेगा, लेकिन पौधे लगाओ और फोटो बनाओ और उसको अपलोड करो। तो ये एक जरूरत है विभाग की आज की तारीख में, हम इसी से निजात पाना चाहते हैं। इस इस फैसले के साथ, शिक्षा मंत्री के साथ हमारा अधिकांश शिक्षक समुदाय उनके साथ खड़ा है कि आप इसको करिए, इससे हमें गैर शैक्षणिक कार्यों से मुक्ति मिलेगी कि फोटो खींचना या फोटो अपलोड करना या ये अपलोड करना या अनर अदर दूसरे भी कार्य हैं उनसे मुक्ति मिलेगी। तो और हम केवल शिक्षक हैं और शिक्षक रहेंगे, शिक्षा शिक्षक शिक्षार्थी की बात होगी।
नहीं, वो तो वो तो नवीन जी नवीन जी वो तो वो तो स्टाफ, क्लरिकल स्टाफ, एक जो टीम हर विद्यालय में लगभग होती है, वो कर सकते हैं ये काम कि भाई स्कूल में टीचर्स, मतलब हर विद्यालय के लिए काम आवंटित है कि बच्चों को पौधे लगाना सिखाना है, अपने विद्यालय में खूब सारे पौधे लगाना है, या कोई जयंती मनानी है कि कोई और कंपटीशन करना है।
एक थोड़ा एक वो ठीक
ये सब एक तरह से सरकार को ये चाहिए, आपके विभाग को, कि जो सरकार का आदेश है या जो सरकार चाहती है वो हुआ कि नहीं हुआ। फोटो अपलोड जस्ट उसका हिस्सा है, उसका पार्ट है, वो काम कोई भी कर सकता है, स्टाफ, उसके लिए टीचर्स को।
एक वो एक मिनट, मैं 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 यही बताना चाह रहा हूँ। अभी आपने हाल में ही देखा होगा कि हमारे पूर्व सचिव महोदय नवीन जैन ने एक आदेश निकाला था कि जितने भी कंप्यूटर अनुदेशक की भर्ती हुई है उन्होंने स्कूल में ज्वाइन किया और सीधे उनको दूसरे कामों विभाग में प्रतिनियुक्ति कर दिया गया। वो आज तक स्कूलों में नहीं लौटे हैं। उनका काम था ये, इसलिए लगाए गए थे विद्यालयों में, लेकिन वो मौजूद नहीं है। जहाँ एल डी सी नहीं है, जहाँ यू डी सी नहीं है, बाबू भी नहीं है, कौन करेगा? शाला दर्पण प्रभारी अधिकांश अध्यापक बने हुए हैं और साला शाला दर्पण की फीडिंग वही करता है बैठा बैठा, वो क्लास में नहीं जा पाता बैठा। तो ये अब कंप्यूटर अनुदेशक लगाए, लेकिन वो लगाए तो हैं, लेकिन वो स्कूल में आए तो सही, प्रतिनियुक्त कर दिया, कलेक्ट्रेट में लगे हुए हैं। तो ये एक व्यवस्था है, इसे खामियां हैं। रही बात शिक्षण व्यवस्था में सुधार की, तो मेरा एकमात्र सुझाव है कि इलाहाबाद हाई कोर्ट का फैसला था कि जो राजकीय कोष से पैसा प्राप्त करता है, जो सरकारी खजाने में जिसकी हिस्सेदारी है या सरकारी खजाने से जिसको पैसा किसी भी रूप में मिलता हो, चाहे वो आई ए एस हो, I P S हो, अध्यापक हो या कोई कर्मचारी हो या कोई भी लीडर हो, उन सबके बच्चे सरकारी विद्यालय में पढ़ें। ये एक नियम बन जाए तो स्कूलों की दशा और दिशा दोनों सुधर जाए। एक कलेक्टर का बच्चा भी वहीं पढ़ेगा, एक मिनिस्टर का बच्चा भी सरकारी विद्यालय में पढ़ेगा, एक अध्यापक का बच्चा भी वहीं पढ़ेगा, तो अपने आप दशा सुधर जानी है।
जी, क्रांति आ जाएगी फिर तो,
इतनी पोस्ट रिक्त है वो अपने,
बिल्कुल क्रांति हो जाएगी फिर तो।
इतनी पोस्ट।
फिर तो इतना इतना बड़ा माफिया प्राइवेट स्कूल्स का, इतना जबरदस्त स्टेटस सिंबल, इतना जबरदस्त जो बच्चों पे प्रेशर और इतना जबरदस्त पेरेंट्स के पॉकेट पे जो प्रेशर है, वो तो सारा रिलीज हो जाएगा। वो कौन चाहेगा? वो तो कोई नहीं चाहता है। प्राइवेट स्कूल्स और प्राइवेट इंस्टीट्यूशंस तो सरकारों और समाज को मतलब जरूरी है, उसके बिना तो समाज चल ही नहीं रहा है। हम लोग जितने लोग बैठे हैं यहाँ पर, कौन अपने बच्चे को प्राइवेट स्कूल में भेजना चाहेगा? मतलब डर लगता है दरअसल प्राइवेट स्कूल का नाम भी लेने से। सच्चाई यही है, हकीकत यही है। आप सब इस बात को स्वीकार करेंगे जो सच्चाई है। और ऐसे में अगर शिक्षा की गुणवत्ता के नाम पर Rajasthan के शिक्षा मंत्री ये कहते हैं कि मोबाइल शिक्षक ले जाना बंद कर दें तो शिक्षा का स्तर सुधर सकता है। मेरे साथ हेमंत जोशी जी चले गए, मैं उनके पास आना चाह रही थी कि दरअसल ये समझने की, हाँ हेमंत जी, हेमंत जी, एक बात और इस मायने में कि जो टीचर्स हैं वो मोबाइल स्कूल लेकर जाते हैं और जो विद्यालयों के सरकारी, अगर आप कुछ हाल देख पाते हैं, because आप जहाँ से हैं नागौर, वो इलाका है जो तुलनात्मक रूप से थोड़ा जागरूक लोगों का इलाका है राजनीतिक रूप से, पॉलिटिकली, हालांकि शैक्षिक दृष्टि से कोई बहुत अच्छी स्थितियां नहीं है। तो ये जो मोबाइल लेकर जाने वाले टीचर्स हैं, दरअसल ये करते क्या है? आपने फीडबैक भी लिया होगा और देखा भी होगा कि क्लास में भी मोबाइल उनके हाथ में रहता है, और अगर रहता है तो फिर क्लास में पढ़ाई से ज्यादा मोबाइल पर ध्यान होता है। ये सब भी सच्चाई, हकीकत आज के सरकारी विद्यालयों की है।
में शिक्षा का स्तर भले ही कुछ कम है Jaipur और दूसरे जो विकसित जिले हैं उनकी तुलना में। और अध्यापकों को मैं एक बात बताना चाह रहा था बीच में, अध्यापकों को जो बी एल ओ या दूसरे कार्यों में लगाया जाता है तो उसका उनको उतना भत्ता भी दिया जाता है। और दूसरी बात मैं ये भी बताना चाह रहा था कि शिक्षक ही एक अनुशासित एक संगठन है, या पूरे Rajasthan में अपन कह सकते हैं कि एक बहुत बड़ा तबका है जो एक अनुशासित तरीके से किसी भी काम को पूरा कर सकता है। दूसरे किसी भी विभाग में इतने कर्मचारी नहीं है और वो इतने अनुशासित तरीके से किसी भी काम को अच्छे ढंग से नहीं कर सकते, इसलिए सरकार हर जिम्मेदारी शिक्षकों पर डाल देती है। नागौर जिले में अपन यदि बात करें तो नागौर जिले में मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया काफी शिक्षक अपने पूरी दायित्वों को निर्वहन करते हैं, बच्चों को अच्छे ढंग से पढ़ाते हैं। कुछ स्कूलों का रिजल्ट भी काफी सुधरा है, शहरी क्षेत्र में तो काफी सुधरा है, ग्रामीण क्षेत्रों में जरूर आज भी शिक्षक लापरवाह भी है। कई दूर शहरों से गाँव में टीचर आते हैं तो सही समय पर भी नहीं पहुंचते हैं। स्कूलों के निरीक्षण में कई बार चार चार पांच पांच बच्चों पे चार चार टीचर्स नियुक्त है, तो चार बच्चे हैं और चार टीचर वहाँ पोस्टेड है, और जब वहाँ देखते हैं तो वहाँ एक टीचर भी नहीं मिलता।
हम्म,
बच्चे आते हैं, स्कूल के ताला लगना होता है और चले जाते हैं। मैंने एक बार एक खबर कवर की थी, खबर कवरेज किया था,
हम्म,
स्कूल में छह शिक्षक और बच्चे केवल दो। मैंने डोटासरा जी, कांग्रेस गवर्नमेंट की बात है, मैंने डोटासरा जी से बात की, डोटासरा जी ने उस इस, मेरे मैटर पे कार्रवाई भी की, स्कूल को बंद करवाया।
जी,
ऐसे बहुत से स्कूलें आज भी अपने को देखने को मिलता ही है।
ये तो नियमित, ये तो नियमित हेमंत जी, तीन सौ पैंसठ दिन और Rajasthan के पचास जिलों में और जिलों के भी तहसीलों में हर दिन इस तरह की स्टोरीज और इस तरह का काम होने की जरूरत है। लेकिन नवीन जी, जो आप इलाहाबाद हाईकोर्ट के फैसले की जिसकी चर्चा कर रहे हैं, आप छोड़िए आई ए एस, I P S और सरकारी कर्मचारियों को, शिक्षक जो आप लोग हैं, आप तो अपने बच्चों को सरकारी विद्यालयों में भेजने का साहस जुटा पाते?
बिल्कुल बिल्कुल मैडम, और सरकारी विद्यालय में ही बच्चा पढ़ रहा है।
लेकिन मैं वही कह रहा हूं फिर आपको, बहुत सारे सरकारी विद्यालय ऐसे चल रहे हैं जहां एडमिशन के लिए अप्रोच भी है लगानी पड़ रही है। ऐसा नहीं कि सारे विद्यालयों की दशा ये है। हम तो केवल चर्चा, हम चर्चा नहीं, बहुत कम संख्या है, कम संख्या है।
ऐसे कितने प्रतिशत है नवीन जी, कितने प्रतिशत है Rajasthan में ऐसे कितने स्कूल?
कारण सिर्फ इतना है उसका कि वो शिक्षक चाहते हुए भी वो नहीं पढ़ा रहा, क्योंकि उसको गैर शैक्षणिक कार्यों में झोंक दिया जाता है।
जी।
ठीक है ना। अब ये लगातार इस, इस वर्ष में दो चुनाव थे, शिक्षक दो, दो तरह की मार झेलता है। अगर हमारा एक मापदंड तय है कि टेंथ क्लास और ट्वेल्थ क्लास में रिजल्ट साठ परसेंट सत्तर परसेंट से अगर एक जरा सा भी नीचे आया तो हमको चार्जशीट मिलती है, हमका हमारा इंक्रीमेंट रोक दिया जाता है। आप हमें बाहर लगाते रहें और उसकी हमें पालना करनी है। जैसे अभी इलेक्शन के सारे काम किए, एक एक महीने स्कूल से बाहर रहे, लेकिन रिजल्ट हमें देना ही देना है। उस समय हमारी कोई सुनवाई नहीं होती कि आपका रिजल्ट कम क्यों रहा। हमें चार्जशीट मिलती है, हमको हमारा इंक्रीमेंट रोका जाता है और निलंबन तक होते हैं उसमें। तो ये हमें रिजल्ट तो देना ही देना है, तो ये दोहरी मार हम झेलते हैं।
जी। हम्म।
तो बहुत सारे स्कूलों में हाँ चर्चा होनी चाहिए कि गुणवत्ता में सुधार कैसे होगा। दो ढाई लाख तो पद ही रिक्त पड़े हुए हैं। आपके यहाँ स्वीपर नहीं है, आपके यहाँ फोर्थ क्लास नहीं है, आपके यहाँ संसाधन नहीं है।
जी।
आप सुबह दूध गर्म करते हैं, फिर आप बच्चों को खाना खिलाते हैं, बनाते हैं, फिर उनको ड्रेस भी बांटते हैं, साइकिल भी देते हैं, सारे काम तो हम करते ही हैं।
हम्म।
आप तीन सौ बच्चों को खाना खिलाओगे लंच में कितना समय लगेगा?
जी जी।
दूध गर्म करेंगे, फिर उसको ठंडा करेंगे, फिर उसको डिस्ट्रीब्यूट करेंगे, तो कितना टाइम लगेगा?
गौरव भारद्वाज।
तो ये सारा समय
बिल्कुल बिल्कुल।
मीना जी देखिए, मैं
उसको छह घंटे के पीरियड में पढ़ाई का जो समय उसी में से तो जा रहा है वो।
हम्म हम्म बिल्कुल।
तो ये सारी चीजें हैं, इस पर गौर करने की, इस पर गौर करने की चर्चा की भी जरूरत है कि पद
गौरव भारद्वाज।
मीना जी मैं मैं नवीन जी की बात मैं नवीन जी की बात में ऐड करते एक बात कहना चाहूंगा कि इन्होंने जैसे इलाहाबाद हाईकोर्ट के फैसले का जिक्र किया, तो ये निश्चित तौर पे मैं इस बात को मानता हूं कि आप देखिए कि जब हमारे सरकार के कर्मचारी, अधिकारी और हमारे नेताओं के बच्चे अगर सरकारी स्कूलों में जाएंगे तो निश्चित तौर पर दशा सुधरेगी।
रिक्त है तो।
इस चीज के उदाहरण के लिए मैं आपको केंद्रीय विद्यालय की तरफ आपका ध्यान दिलाना चाहूंगा। मेरे खुद के बच्चे केंद्रीय विद्यालय में पढ़ते हैं, उसमें अधिकांश जो है केंद्रीय सरकार के, चाहे वो कर्मचारी हो या अधिकारी हो, अधिकतर बच्चे उसमें वो हैं। मैं समझता हूँ कि शायद पिचासी परसेंट जो है वो बच्चे सेंट्रल गवर्नमेंट के एम्प्लॉयज के हैं, चाहे वो फोर्थ ग्रेड का ऑफिसर हो, फोर्थ ग्रेड का कर्मचारी हो या फिर वो बड़े अधिकारी रैंक का हो। तो निश्चित तौर पे सब चूंकि एक सरकार से बिलोंग रखते हैं किसी न किसी रूप से, तो स्कूल के ऊपर प्रेशर भी रहता है, तो स्कूल की जो जो आधारभूत सुविधाएं हैं वो भी मेंटेन रहती है और शिक्षा का स्तर निश्चित तौर पर मेंटेन रहता है। मैं आपसे कहना चाहूंगा कि देखिए, इसी भावना के अनुरूप हमारी सरकार ने महात्मा गांधी विद्यालयों की शुरुआत की थी कि भाई महात्मा गांधी विद्यालयों को हम कुछ कुछ केंद्रीय विद्यालयों की तर्ज पर लेके जाएं। क्योंकि देखिए कोई भी नई पहल होती है तो आप उसमें पहले दिन से आप उसमें उसमें परफेक्शन की उम्मीद नहीं रख सकते। आदमी दो कदम बढ़ाता है, फिर कुछ सीखता है, फिर और चार कदम आगे चलता है। तो उसी के तहत हमारे द्वारा महात्मा गांधी विद्यालय खोले गए थे केंद्रीय विद्यालय की भावना के अनुरूप। और आपने देखा कि अनेकों जगह ऐसी स्थितियां हुई थी, अनेकों जगह नहीं, महात्मा गांधी विद्यालय के लिए कहूंगा कि सौ प्रतिशत ऐसी स्थिति हुई थी कि साधारण जो विद्यालय, राजकीय विद्यालय है, वहाँ पे एडमिशंस के लिए टीचर्स को नामांकन के लिए गली गली मोहल्ले मोहल्ले भटकना पड़ता था कि भाई आओ आप आपके बच्चों का नामांकन कराओ स्कूल के अंदर। जबकि महात्मा गांधी में यदि सौ वैकेंसी है तो सौ के अगेंस्ट आप मान के चलिए कि कम से कम तीन सौ फॉर्म आए थे और उसमें भी लॉटरियां निकलती थी और पॉलिटिशियनों के लोगों ने चक्कर काटे हैं कि साहब हमारे बच्चे का एडमिशन करवा दो, वहां करवा दो। तो मैं आपसे कहना चाहूंगा कि केंद्रीय विद्यालय की तर्ज पर और हमारे द्वारा खोले गए महात्मा गांधी विद्यालयों को आगे बढ़ाना चाहिए और यदि उसमें कोई कमी है, निश्चित तौर पे देखिए कई महात्मा गांधी विद्यालय में बिल्कुल इस बात की शिकायत है कि टीचर्स उसके अनुरूप नहीं थे, तो आप उसका भी एक तरीका है ना, अभी जो टीचर्स मौजूदा है इन, इनमें से आप इनकी इनका एक अलग से आप टेस्ट लीजिए कि भाई महात्मा गांधी के लिए एलिजिबल टेस्ट लीजिए।
नहीं, उसका तरीका ये भी है, उसका तरीका तो ये भी है, उसका तरीका तो ये भी है पुरुष भारद्वाज जी कि आप दस हजार, बीस हजार, पच्चीस हजार English medium के युवा नौजवानों को भर्ती करिए तुरंत प्रभाव से, और ये कोई बहुत मुश्किल काम नहीं है।
जी बिल, बिल्कुल बिल्कुल
हितेंद्र शर्मा जी, ये इतना मुश्किल काम नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल।
दो हजार के तकरीबन स्कूल हैं, पांच, अगर हर स्कूल पे आप English medium के नए नौजवान बच्चों को अगर आप ठीक से, मतलब युवाओं को अगर आप रोजगार देते हैं तो कितनी जरूरत हुई आपको हर स्कूल में पांच नए शिक्षक। और क्योंकि सब जगह सेट एस्टेब्लिशमेंट तो पिछली सरकार ने किया ही है, जैसा भी किया है, जितना भी किया है, जो भी कमी बेसी है उनको ठीक करिए, उनको दुरुस्त करिए, बनिस्बत की आप उनको बंद करें। तो ये, लेकिन हालांकि मैं अभी विषय से हटना नहीं चाह रही, इस विषय पे सभी ने एक सुर में कहा था, हमने जब चार दिन पहले इस पर कार्यक्रम किया था कि अंग्रेजी माध्यम के स्कूल बंद करना सरकार का फैसला सही नहीं हो सकता, उन्हें दुरुस्त करना सरकार का आ, काम एक कदम आगे बढ़ने जैसा हो सकता है। बहरहाल हितेंद्र शर्मा जी, ये जो चुनौतियां हैं इनसे पार पाने के लिए आपको बाकायदा कमेटी बनानी पड़ेगी, रोड मैप तैयार करना पड़ेगा, उस पर गंभीरता से काम आगे बढ़ाना पड़ेगा। सिर्फ सुर्खियां बटोरने से, एक दिन चर्चा में आ जाने से, शिक्षा मंत्री वापस चुनाव में लग जाने से, या फिर विचार विशेष को आगे बढ़ाने के लिए उनका जो अभियान चलता है उससे शिक्षकों का और शिक्षा का भला नहीं होगा।
देखिए, जब सरकार ने ये निर्णय करा है तो उसके लिए पूरी कार्य योजना विभाग के द्वारा जो इसके प्रशिक्षित लोग हैं, जो विभाग का अनुभव रखते हैं, उन सब लोगों को साथ में लेके ये निर्णय किया गया होगा। मैं आप लोगों को ये आश्वस्त करना चाहता हूं कि जब निर्णय लिया गया है तो हमारी सरकार निर्णय की पालना कराएगी। इसके लिए पूरी एक कार्य योजना बनाई गई होगी और कार्य योजना बनाई जाएगी। और जैसा कि बार बार भारद्वाज जी राजीव गांधी जो English Medium School थे उनका विषय उठा रहे हैं, मैं इस पे एक जवाब देना चाहूंगा। आज की डिबेट ये नहीं थी, फिर भी मैं इस पे जवाब देना चाहूंगा। पिछली सरकार ने जब बहुत सारी तोती घोषणाएं करी थी, भारद्वाज जी सुनिए, जब बहुत सारी तोती घोषणाएं की थी उनमें से भी एक घोषणा थी जब दो हज़ार सत्तर के लगभग ये विद्यालय खोले गए थे, इनकी घोषणा की गई थी, एक भी इनके लिए कहीं अलग से बिल्डिंग नहीं बनाई गई, इनके लिए स्टाफ की कोई व्यवस्था नहीं की गई।
महात्मा गांधी महात्मा गांधी।
जो शिक्षक वर्षों से हिंदी माध्यम में पढ़ाते थे, उन्हीं शिक्षकों को आपने एकदम से अंग्रेजी माध्यम में पढ़ाने की जिम्मेदारी दे दी गई।
<laughs>
तो एक अव्यवस्थित काम था।
मुझे लगता है आपको आपको धरातल की जानकारी नहीं है, धरातल की जानकारी नहीं है आपको, आप इतनी बात नहीं बोलते।
व्यवस्थित करने के लिए आप सुनिए सुनिए भारद्वाज साहब, उस काम को व्यवस्थित करने के लिए पीछे से राय मांगी गई है।
आपकी आपकी जानकारी का स्तर यह है कि आप महात्मा गांधी विद्यालयों को राजीव गांधी विद्यालय के नाम से संबोधित कर रहे हैं।
अभी कोई भी राजीव गांधी स्कूल को बंद नहीं किया गया है।
आपकी जानकारी का स्तर, आप जमीन में जाइए, पता कीजिए, अगर वहां पे सौ वैकेंसी स्टूडेंट्स के लिए निकलती है तो तीन सौ वहां पे फॉर्म आते हैं, और अगर कुछ कमियां है तो कमियां सुधारिए ना आप, मना थोड़ा कर रहे हैं हम आपको। हो सकता है हमारे में कुछ कमी रही हो तो आप उस कमी को सुधारते हुए आगे बढ़िए ना।
नहीं नहीं, कमियां ही कमियां हैं भाई,
आप आप तो आप तो आपने तो बैक गियर डाल दिया, आपने तो रिवर्स गियर डाल दिया भाई। आप आप हमारी कमी बता करके जनता को आप खड्डे में थोड़ा डालेंगे, आप हमारी कमी को सुधारते हुए आगे बढ़िए ना। सरकारें पिछली सरकारों के फैसले बदलने के लिए थोड़ा होती है, पिछली सरकारों के फैसलों में सुधार करने के लिए होती है।
मैं कमी नहीं बता रहा आपकी, मैं अरे भारद्वाज साहब आपकी कमी नहीं बता रहा, मैं ये कह रहा हूँ आप लोगों ने उस दिशा में घोषणा के अलावा कोई काम ही नहीं किया गया था। मैं तो आपसे पूछना चाहूंगा, आपने इंग्लिश मीडियम की कितने शिक्षकों की भर्ती की गई थी,
नहीं, घोषणा के स्कूलें खुली नहीं क्या? ये ये अपने आप अपने आप में हास्यास्पद बयान है आपका, अपने आप में हास्यास्पद बात है आपकी। स्कूलें खुली नहीं, आप जाकर के देखिए बिल्डिंगों का रिनोवेशन हुआ, टीचरों के बाकायदा इंटरव्यू हुए, टीचर इंग्लिश में बोलने वाले और जो इंग्लिश में पढ़ाने वाले टीचर्स को वहां पे लगाया गया। हालांकि ये हो सकता है कि सौ टीचर्स में से दस बीस लोग ऐसे हो कि जो वो उस, उस अनुरूप नहीं हो।
कितने कितने टीचर्स के आपने इंग्लिश मीडियम के लिए भर्ती करी थी उस समय तो?
Jitendra Sharma ji,
आप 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 ये बात कर रहे हैं बड़ी तादाद में Jaipur का, Jaipur के मेरे मेरे सुनिए, मेरी बात सुनिए, आप आप मेरी बात सुनिए, मेरे मेरे मिलने मेरे मिलने वाले मेरे मिलने वाले हैं जिनके मेरे मिलने वाले हैं जिनके बच्चे Jaipur में नामी स्कूलों में पढ़ते थे।
जब जब दो हज़ार भारद्वाज साहब जब दो हज़ार स्कूल आप लोगों ने खोले थे तो मैं आपसे पूछना चाहूंगा, मेरी जानकारी को दुरुस्त करना चाहता हूँ। अरे भारद्वाज साहब मेरी बात भी सुनिए, आप आप बोलेंगे नहीं, आप सुनिए भी सही। आपसे मैं तो मेरी जानकारी दुरुस्त करना चाहता हूँ, आपने कितने कितने इंग्लिश मीडियम के स्कूलों के लिए भर्ती करी थी?
महात्मा गांधी स्कूल खुलने के बाद में उन्होंने वहां से टी सी कटा ली और वहां पे महात्मा गांधी में उनके बच्चे पढ़ रहे हैं और संतुष्ट है वो। और उन्होंने एडमिशन महात्मा गांधी एडमिशन के लिए इतने धक्के खाए जितने उन्होंने निजी विद्यालयों में एडमिशन के लिए धक्के नहीं खाए थे।
अरे भैया मैं तो आपको पूछ क्या रहा हूँ, आप जवाब क्या दे रहे हो?
कैसी बातें करते हैं आप? आप सस्ती लोकप्रियता अर्जित करने के लिए कुछ भी शगुफा छोड़ देते हैं, कुछ भी कमियां निकाल देते हैं आप लोग।
अरे भैया मैं बिल्कुल सही बात कर रहा हूँ, मैं आपसे क्या पूछ रहा हूँ?
कब तक कब तक आप जनता को बेवकूफ बनाएंगे, कब तक बनाएंगे?
अरे मैं तो आपसे जो चीज पूछ रहा हूँ उसका जवाब दीजिए ना।
आपको खुद को नॉलेज नहीं है धरातल में क्या चल रहा है, खुद को नॉलेज नहीं है आपको धरातल में क्या स्थिति है।
अरे जो पूछ रहा हूँ जिस चीज का तो जवाब ही नहीं दे रहे।
आपने आपकी व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी में कोई शगुफा चल जाता है, आप अगला आदमी उसको और उसमें नमक मिर्ची डाल के और उसको आगे बढ़ा देता है, ऐसे थोड़ा चलता है।
अरे कौन सी व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी, यहाँ कहाँ व्हाट्सएप यूनिवर्सिटी आ गई?
आप सरकार में आगे जिम्मेदारी जिम्मेदारी से जिम्मेदारी से बयान दिया कीजिए, विपक्ष में नहीं है, सरकारी पक्ष में बैठे हैं, सरकार में बैठे हैं आप।
मैं तो आपसे पूछ रहा हूँ कि आपने कितने शिक्षकों की भर्ती की थी इंग्लिश माध्यम स्कूल के लिए? अरे अंग्रेजी माध्यम स्कूल के लिए आपने कितने शिक्षकों की भर्ती की थी? मैं तो इतना सा पूछ रहा हूँ सिर्फ, आपने पूरी रामायण बता दी।
अरे भैया, आप आप राज्य के शिक्षकों को आप राज्य के शिक्षकों को इस लायक नहीं मानते क्या कि वो लोग अंग्रेजी पढ़ा पाए? पहली बात तो आप इस बात का जवाब दो।
हाँ, हर शिक्षक अंग्रेजी पढ़ा पाएगा मैं नहीं मानता ये चीज।
क्या राज्य के शिक्षक क्या राज्य के शिक्षक इतने गए गुजरे हैं कि वो English Medium School में नहीं पढ़ा सकते? आप आप इस बात को कहना चाह रहे हैं?
अरे भैया मैं मैं ये आपसे आपसे बहुत आदर सहित और सभी शिक्षकों के सम्मान के सहित ये चीज कह रहा हूँ कि हर शिक्षक अंग्रेजी पढ़ा पाएगा।
आप आप राज्य के शिक्षकों की गुणवत्ता पे और उनके शैक्षणिक योग्यता पे प्रश्नवाचक चिन्ह लगा रहे हैं महोदय। आप इस बात का ध्यान रखो। आप आपके कहने का अर्थ क्या है कि Rajasthan में शिक्षक नहीं है कि English medium में पढ़ा पाए?
नवीन कुमार जी यहाँ बैठे हुए हैं, वो भी शायद हो सकता है इस बात से सहमत हो कि हर शिक्षक अंग्रेजी पढ़ा पाएगा, ये संभव नहीं है।
Rajasthan के सब सरकारी टीचर जो है वो सब ऐसे ही आ गए कहीं से। कैसी बातें कर रहे हो आप? कैसी बातें कर रहे हो आप?
हर शिक्षक अंग्रेजी पढ़ा पाएगा ये संभव नहीं है।
आप सिर्फ अपने मंत्री जी के शगुफा छोड़ने की राजनीति का बचाव करने के लिए आप Rajasthan के तीन लाख शिक्षकों का अपमान कर रहे हो आप।
आप बताएं आपने कितने अंग्रेजी माध्यम के शिक्षकों की भर्ती करी थी उस समय पे?
आप राज्य के शिक्षकों की शैक्षणिक योग्यता पे प्रश्नवाचक चिन्ह लगा रहे हो, आपको शर्म आनी चाहिए आप लोगों को।
मैं बिल्कुल भी किसी भी शिक्षक की योग्यता पे प्रश्न नहीं उठा रहा।
आप लगा रहे हो ना, आप लगा रहे हो ना प्रश्नवाचक चिन्ह, आप लगा रहे हो ना, आप सबके सामने देखा।
ये सब लोग टेस्ट देके, ये पत्तों की परीक्षाएं पास करके शिक्षक बने।
आप बोल रहे हो कि Rajasthan में ऐसा कोई शिक्षक नहीं है जो महात्मा गांधी विद्यालय में पढ़ा पाए और हमने इसलिए नई भर्ती नहीं करी।
मैं किसी भी शिक्षक की योग्यता पे प्रश्न नहीं उठा रहा। आप आप आपके शब्द मेरे मुंह में डालने का प्रयास ना करें।
कैसी कैसी दोहरी बातें कर रहे हो आप?
आप आपके शब्द मेरे मुंह में डालने का प्रयास ना करें।
लोगों के साथ दिक्कत ये होती है कि आप लोग कुछ भी शुरुआत छोड़ देते हो और यू टर्न लेकर के वापस आ जाते हो।
मैं किसी भी शिक्षक की योग्यता पे
मीना जी, मैं इस बात को कह रहा हूँ,
मैं किसी भी शिक्षक की
दोनों
आप लिख कर रख लीजिए, तीन महीने बाद आज जो मंत्री जी का फैसला ही लागू नहीं होगा।
योग्यता पे सवाल ही नहीं उठा रहा।
पौरुष जी और हितेंद्र जी, आप दोनों का ऑडियो बंद किया गया है। आप दोनों की डिबेट पिछले पांच मिनट्स पे जो आप लोग नॉन स्टॉप बोले जा रहे हैं, ये hindi medium के विद्यार्थियों को पढ़ाएं या English medium के, और सरकारी विद्यार्थियों को पढ़ाएं या गैर सरकारी, एक बार चर्चा करिएगा। आप लोग एक गंभीर विषय पर चर्चा करने के लिए यहाँ आए हैं और आप जिस तरह से अनुशासन के बिना बातचीत अपनी बस सिर्फ इसलिए कि आपको करते जाना है, आप क्या संदेश देंगे, कौन सी शिक्षा व्यवस्था को ठीक करेंगे, एक बार ये भी जरूर सोचिएगा। जगदीश शर्मा जी, ये हिंदुस्तान में शिक्षा व्यवस्था एक ऐसा विषय है जिस पर जो नवीन कुमार शर्मा जी ने जो कहा, जब तक कोई वैसा ऐतिहासिक फैसला नहीं होगा कि मजबूरी ही है कि हम सरकारी विद्यालयों में पढ़ाएंगे अगर गवर्नमेंट जॉब कर लिए तो, कि मजबूरी ही है कि अगर सरकार के हम इतने फायदे ले रहे हैं तो हमारे बच्चों को सरकारी विद्यालयों में जाना ही पड़ेगा, तब तक हम बस ऐसी बातें करते रहेंगे, समय निकलता रहेगा।
मीना जी, चाहे हम इस टीवी पे बैठकर चर्चा करें, चाहे किसी सेमिनार में बोलें, चाहे किसी वर्कशॉप में बोलें टीचर्स की में, ये बात कहने में बहुत अच्छी लगती है। जब तक डिसीजन गवर्नमेंट का नहीं करेगा तो पता है कि इस डिसीजन को करने पे गवर्नमेंट पर क्या होगा। गवर्नमेंट को कई सौ करोड़ रुपए पहले से इंतजाम करके रखने पड़े, क्योंकि बहुत सारे सरकारी स्कूलों में तो अभी तक टॉयलेट ही की व्यवस्था ठीक नहीं है। आप तो बहुत आगे की बात कर रहे हैं, टॉयलेट की व्यवस्था भी अभी तक बहुत ही नाजुक बनी हुई है और बच्चों के बैठने के लिए टाट पट्टी या फर्नीचर ढंग का नहीं है अवेलेबल। इस गर्मी के मौसम में क्लासरूम में पंखे नहीं मिलेंगे आपको, बच्चे गर्मी में बैठे होते हैं। हम बहस कर रहे हैं हिंदी अंग्रेजी फला ये, अरे भाई अंग्रेजी भी पढ़ाओ ना, आप कौन मना कर रहा है, हिंदी में पढ़ाओ अंग्रेजी भी पढ़ाओ। बहुत सारे पब्लिक स्कूल जो प्राइवेट हैं ये पढ़ाते ही है ना, हिंदी भी पढ़ा रहे हैं और अंग्रेजी में भी पढ़ाते हैं। बच्चों को एक्वेंट कर देते हैं, आठवीं दसवीं तक आते आते बच्चे अंग्रेजी भी बोलते हैं, पढ़ते भी हैं, लिखते भी हैं, सब काम करते हैं। वो मीडियम अंग्रेजी नहीं बताते, बस वो स्कूल बताते हैं। तो जब आप स्कूल की बात करते हैं तो आपको फैसिलिटीज से लेकर हर चीज की व्यवस्था करनी पड़ेगी। और ये जो छोटे-छोटे पीस मील के हिसाब से ये चलता रहता है ना कि यार टेलीफोन बंद कर दो, आज जो है ये काम मत करो। और ये भी आफत होती है कि सरकार का जो काम आता है उठाकर शिक्षकों के ऊपर डालो, जैसे वो कोई अपने यहाँ पैदा ही इसलिए हुए वो।
हम्म। हम्म।
सेक्रेटरीट क्यों नहीं लगाते आदमी, सेक्रेटरीट से जाएंगे कुछ हजार निकल कर भाई सर्वे करना है या कहीं टीकाकरण के काम में लगाना है।
हम्म। हम्म।
तो ये सुविधाजनक तरीके से चल रही है।
जी, जी।
हमारे यहाँ जो सरकारी स्कूल चल रहे हैं ये सरकार की सुविधा के हिसाब से चल रहे हैं, टीचर या एजुकेशन की सुविधा के हिसाब से नहीं है।
हम्म। बिल्कुल, बिल्कुल।
जब तक हम हमारे सोच में आमूलचूल परिवर्तन नहीं करेंगे तब तक व्यवस्था ठीक नहीं होगी।
नहीं लाएंगे तब तक सुधार नहीं होगा। हाँ, बहुत बहुत शुक्रिया आप सबका इस चर्चा में शामिल होने के लिए। News24 पर हमारी हर दिन कोशिश होती है कि आज की जो विषय है उनको आपके समक्ष रखें और उस विषय की गंभीरता को आप सब समझें। हमारे यहाँ पर शिक्षा जगत का जो हाल है उसमें बेहद क्रांतिकारी परिवर्तन जब तक नहीं आएंगे तब तक ये चर्चा डिबेट से आगे नहीं बढ़ पाएगी और सरकारी विद्यालयों का हाल भी नहीं सुधर पाएगा। ऐसे में मोबाइल फोन पर बैन लगाकर Rajasthan के शिक्षा मंत्री कितना परिवर्तन शिक्षा में ला पाते हैं, ये देखना लाजमी होगा। आज मेरे साथ इतना ही, नमस्कार।